हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में योद्धा सीरीज की अगली कॉमिक्स बिजली। रूपनगर के व्यवसायिक इलाके में मौजूद ये बहुमंजिला इमारत मंच शॉपिंग सेंटर के नाम से प्रसिद्ध है। इसी इमारत में भारतीय सीक्रेट सर्विस की एक महत्वपूर्ण शाखा भी है। इसी शाखा में आज लेखक हनीफ अजहर, चित्रांकन धीरज वर्मा, संपादन मनीष गुप्ता, स्याहीकार जसवंत सिंह नाथ। कौन हो तुम? बिजली, जो कानून और सरकारी जासूस संस्थाओं को तबाह करने निकली है। हम तुम्हें ऐसा नहीं करने देंगे। डोंट मूव. धाए धाए। मैं बिजली हूं। बिजली को रोक पाना तुम्हारे वश का रोग नहीं है। था था भड़ा भड़ा। भाग जाओ वरना इस इमारत के साथ साथ तुम भी तबाह हो जाओगे। उफ, इस पागल को रोक पाना मुश्किल है, भागो। फिर कुछ देर, कुछ ही देर बाद धूल में मिल गई वह इमारत जो कुछ देर पहले शान से खड़ी आकाश से बातें कर रही थी। ये तो अभी शुरुआत है, आगे आगे देखो होता है क्या। चलो दोस्त। शहर के एक अस्पताल में। अब स्नेहा जी कैसी हैं श्रीमान? आप पहले से ठीक है, लेकिन इसे पूरी तरह दवा नहीं, प्यार ठीक कर सकता है। सहानुभूति, प्यार और विश्वास ड्रग्स एडिक्ट के लिए रामबाण का काम करते हैं। आप शायद ठीक कहते हैं श्रीमान। क्या अब हम उनसे मिल सकते हैं? हाँ। योद्धा अंदर जाने को हुआ तो डॉक्टर ने उसे टोका। आ, मेरी फीस के बारे में क्या सोचा? आप चिंता ना कीजिए श्रीमान, हम उसका प्रबंध करने में जुटे हुए हैं। देखो दोस्त, डॉक्टरी मेरा व्यवसाय है। मेरा पेट भरने का साधन और पेट सिर्फ वादों से नहीं भरते, उनके लिए रुपए पैसों की जरूरत होती है। हम समझते हैं, इसलिए हम आपको वचन देते हैं कि स्नेहा जी के उपचार का आपका जो पारिश्रमिक बनेगा हम उसकी एक एक पाई चुका देंगे। आज के समय में वचन की कोई कीमत नहीं है दोस्त। योद्धा के चेहरे पर पल भर के लिए कठोरता के चिन्ह उभरे और वो उसकी बात काटकर बोला, ठीक है, हम आपको अपनी बात का पक्का विश्वास दिलाते हैं। कहकर योद्धा ने एक झटके से अपने सिर का एक बाल तोड़ा और उसे डॉक्टर के हाथ पर रख दिया। जब तक हम आपकी पाई पाई नहीं चुका देते तब तक हमारा यह बाल आपके पास गिरवी रहेगा। सिर्फ एक बाल? ये क्या बेवकूफी है? आखिर एक साधारण बाल की कीमत क्या होती है? क्षमा करें श्रीमान, ये एक साधारण बाल अवश्य, परंतु इसके साथ एक योद्धा की संपूर्ण भावनाएं जुड़ी हुई हैं। यह हमारा मान सम्मान है, इसके आगे विशाल खजाने भी कुछ नहीं है। कैसा ग्राहक फंसा है इस बार, पहनने को तो कपड़े हैं ही नहीं, करेंसी के रूप में दे गया बाल। अगर इसके हथियार का डर ना होता तो कपका उठाकर बाहर फेंकवा दिया होता। अगर मामला एक अबला के प्राण बचाने का ना होता तो हमारे प्राण भले ही चले जाते, परंतु हम अपने बाल को हरगिज गिरवी ना रखते। सख्ते में खड़ा रह गया था डॉक्टर, जबकि योद्धा कमरे में प्रवेश कर स्नेहा के पास पहुंचा। नमस्कार स्नेहा जी, कहिए कैसी हैं आप? फाइन।
अरे, आपकी दवाई तो ऐसी ही की ऐसी ही पड़ी है, खाई नहीं आपने? बहुत कड़वी है ये, मैं नहीं खाती इन्हें। योद्धा ने गोलियाँ अपने हाथ में उठा ली। देखिए स्नेहा जी, अगर आपने ये दवाई नहीं खाई तो हम आपसे रूट कर यहाँ से चले जाएँगे। चलिए जल्दी से मुँह खोलिए। हैरत से योद्धा का मुँह देखती रह गई स्नेहा। उसने कब मुँह खोला और कब दवाई खा गई वह खुद ना जान सकी। फिर योद्धा सारे दिन ही स्नेहा से अटखेलियाँ करता रहा। एक कौर और खाइए, हमारी खातिर। कितनी सुंदर लगती हैं आप इस तरह के बालों में। सारे दिन फूल सी खिली रही स्नेहा। शाम को मुरझा सी गई। अब विदया अब विदा स्नेहा जी, कल फिर मिलेंगे। जल्दी आना। योद्धा के जाने से न जाने क्यों मुझे खालीपन सा महसूस हो रहा है। डॉक्टर ने सत्य कहा था, वास्तव में स्नेहा जी को दवा से अधिक प्रेम की आवश्यकता है। कुछ कुछ ही देर बाद योद्धा बस में सवार था। वाह, ये तो पूरा ही मैन लगता है। हाँ लगता तो है ही मैन ही है, लेकिन नंगा। <laughs> क्यों बेचारे की हँसी उड़ा रही हो? क्या पता इसके पास पहनने के लिए कपड़े हो ही ना। इन युवतियों ने हमें उपहास का पात्र बना लिया है, परंतु हमें इनकी बातों पर ध्यान नहीं देना। तभी पास ही खड़े लड़के भी अपना रंग दिखाने पर आ गए। तुम्हें ये नंगा ही मैन पसंद नहीं, हमारे बारे में क्या ख्याल है? आई, हाथ छोड़ो मेरा। इन हाथों में आया हाथ इतनी आसानी से नहीं छूटता डियर। <laughs> आओ! क्यों नहीं छूटता श्रीमान? क्या आपके हाथों में गोंद लगा है? तनिक दिखाइए तो जरा। योद्धा ने जो उसका हाथ हल्के से मरोड़ा तो दर्द से कराह उठा वह युवक। आह, दीपक, ये मेरा हाथ तोड़ देगा, छोड़ा मुझे इससे। छोड़ दे इसे वरना तेरे सारे दांत तोड़ दूँगा। आ, था। इतनी दूर से अगर आप अपना हाथ मुझ तक पहुँचा सकते हैं तो हमारा दांत अवश्य तोड़ लीजिए। फिर भाग थाक। इस यात्री वाहन में साफ़ लिखा है कि महिलाओं से छेड़छाड़ी छेड़खानी करना दंडनीय अपराध है और चूँकि तुमने यह अपराध किया इसलिए यह है इसका दंड। इसने हमें बदमाश लड़कों से बचाया, ये तो सचमुच हीरो है। सॉरी जेंटलमैन, तभी बस एक हिचकोला खाकर रुक गई। क्या हुआ, बस क्यों रुक गई? आगे ट्रैफ़िक जाम है। महानगरों में यही मुसीबत है, जहाँ देखो वहाँ ट्रैफ़िक जाम होता है। अब घंटों इस जाम में फंसा रहना पड़ेगा। योद्धा बस से उतरकर पैदल ही चल पड़ा। घर पास ही है, पैदल चलकर वाहन से पहले ही पहुँच जाऊँगा। इस तरह से थोड़ा व्यायाम भी हो जाएगा। वाह, क्या धांसू फ़ैशन है, एकदम नया। योद्धा पैदल चल तो पड़ा, लेकिन कुछ ही दूर चलकर रास्ता भूल गया। भूल भुलैया जैसे इन शहरी रास्तों को याद रखना अत्यंत दुष्कर कार्य है। उन श्रीमान से हमें अपने सही रास्ते के विषय में पूछना चाहिए। श्रीमान, क्या आप हमें बता सकते हैं कि अरे ये क्या, ये तो हाथ लगाते ही गिर पड़े, और यही स्थिति इनकी भी है, परंतु ऐसा क्यों है? अभी योद्धा सोच में ही डूबा था कि ऊपर से आई उन आवाजों ने उसे बुरी तरह चौंका दिया। ये तो बारूद का धमाका है, और चूँकि ये आवाज़ ऊपर से आई है इसलिए अब यह प्रमाणित हो गया है कि ऊपर कोई भारी गड़बड़ है।
हमें देखना होगा। योद्धा बेहद तेज़ी से ऊपर जाने वाली सीढ़ियों पर भागता चला गया। इधर ऊपर, भाग! भारतीय सीक्रेट सर्विस के सभी ठिकानों को तबाह करके ही बिजली चैन से बैठेगी। ये मेरे इंतकाम की आग है। इस आग की चपेट में जो भी आएगा वह जलकर राख हो जाएगा। ठहरिए देवी जी। <laughs> हमारे होते हुए आप ये विनाश को, विनाश का खेल नहीं खेल सकती। योद्धा को देखकर एक पल के लिए बिच्छू काटे सी चिहूं की बिजली। और फिर, अगर जान प्यारी है तो वापस लौट जा पहलवान, वरना इस विनाश के खेल की चपेट में आकर तू भी अपनी जान गंवा बैठेगा। नहीं, रुक जाइए। हम आपको ऐसा नहीं करने देंगे। बिजली की गति को मात करते हुए योद्धा को किक चढ़ी उसने। मेरे सीने में बदले की आग धधक रही है, इसलिए मत खेलो इस आग से, वरना तुम भी झुलस कर रह जाओगे। तुम्हारी जगह कोई और होता तो अब तक वह झुलस कर राख हो चुका होता। बिजली की उस मनोस्थिति को तुरंत ही भाप गया योद्धा। हम पर वार करते हुए आपके हाथ काँप गए हैं देवी जी, इसलिए हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि रुक जाइए। आपके साथ जो अन्याय हुआ है उसका उसका न्याय कानून करेगा। कानून किसी के साथ न्याय नहीं कर सकता क्योंकि वह सबूतों का मोहताज और ऊँचे ओहदों वाले वालों का गुलाम है, इसलिए मेरे रुकने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तभी वहाँ गूंज उठे पुलिस सायरन ने बिजली को चौंकाया। पुलिस आ चुकी है, मुझे भागना होगा। लेकिन जब उसने भागना चाहा तो उनके सामने दीवार बनकर खड़ा हो गया योद्धा। रुक जाइए, हम आपको भागने नहीं देंगे। ओह, दूसरी झट बिजली ने अपनी गन योद्धा की तरफ़ तान दी। मेरे रास्ते से हट जाओ, वरना मुझे तुम्हारे सीने में बारूद भरने को मजबूर होना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं योद्धा सीरीज़ की कॉमिक बिजली के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।